Hello everyone, this is Ritu. Friends, इस video में हम भारत रत्न से सम्मानित व्यक्तियों के बारे में जानने वाले हैं और ये भारत रत्न से रिलेटेड हमारा दूसरा वीडियो है। अगर आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने उसका लिंक दे रखा है, आप वहां से जा कर के देख सकते हैं, जिसमें मैंने भारत रत्न से जुड़े सारे फैक्ट्स बताए हैं। तो चलिए बिना देर किए हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज हम देखेंगे भारत रत्न से सम्मानित व्यक्तियों के नाम। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं इसकी शुरुआत कब हुई थी। भारत रत्न की शुरुआत 1954 में हुई थी और 1954 से लेकर अभी तक 48 व्यक्तियों को ये अवार्ड दिया गया है, जिनमें से 16 को मरणोपरांत मिला है और उन 48 व्यक्तियों में से केवल 5 महिलाएं थीं जिन्हें ये अवार्ड दिया गया था। आइए देखते हैं सबसे पहले ये पुरस्कार किसे मिला था। तो 1954 में 3 व्यक्तियों को ये पुरस्कार इकट्ठे मिला था, जिनमें से भारत रत्न रिसीव करने वाले पहले व्यक्ति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। इसीलिए कहा जाता है कि सबसे पहले भारत रत्न डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को मिला था। आपको इन व्यक्तियों का नाम याद नहीं रखना है, बस इनके बारे में ध्यान से सुनना है, क्योंकि इनके साथ कुछ ना कुछ बातें जुड़ी हुई हैं जो आपको इनका नाम याद रखने में आपकी हेल्प करेगी। तो आइए देखते हैं डॉक्टर सर्वपल्ली के साथ कौन सी बातें जुड़ी हुई हैं। ये हमारे देश के दूसरे राष्ट्रपति थे और 5 सितंबर यानी इनके जन्मदिन पर ही हम देश में शिक्षक दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। इन्हें राजा जी के नाम से भी जाना जाता था और ये स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे और इसके साथ ही ये एक महान स्वतंत्रता सेनानी भी थे। नेक्स्ट है डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमन। ये एक प्रसिद्ध भौतिक शास्त्री थे और भौतिक शास्त्र के क्षेत्र में ही उनको नोबेल पुरस्कार मिला था और 28 फरवरी को इन्होंने एक शोध को अंजाम दिया था जिन्हें रमन इफेक्ट के नाम से जाना जाता है और इसीलिए हम लोग 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के तौर पर मनाते हैं। नेक्स्ट है डॉक्टर भगवान दास। डॉक्टर भगवान दास को यह पुरस्कार 1955 में मिला था। डॉक्टर भगवान दास महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के सह संस्थापक थे तथा इसके साथ साथ ये एक स्वतंत्रता कार्यकर्ता भी थे तथा बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की नींव के लिए इन्होंने मदन मोहन मालवीय के साथ भी काम किया था। नेक्स्ट है डॉक्टर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया। ये मैसूर के नाइनटीन्थ दीवान थे और 15 सितंबर यानी इनके जन्मदिन पर ही हम देश में इंजीनियर दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट है पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री थे और इनका कार्यकाल सबसे लंबे समय तक रहा था।
नेक्स्ट है गोविंद बल्लभ पंत। गोविंद वल्लभ पंत को यह पुरस्कार 1957 में मिला था और ये उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे तथा इन्होंने स्वतंत्र भारत में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था। नेक्स्ट है डॉक्टर धोंडो केशव कर्वे। इन्हें ये पुरस्कार 1958 में मिला था और ये महिला शिक्षा और हिंदू विधवाओं के पुनर्विवाह से संबंधित कार्यों के लिए जाने जाते हैं तथा इन्होंने हिंदू विडो होम विधवा मैरिज एसोसिएशन की स्थापना की थी। नेक्स्ट है डॉक्टर विधान चंद्र रॉय। डॉक्टर विधान चंद्र रॉय को ये पुरस्कार 1961 में मिला था और ये पश्चिम बंगाल के द्वितीय मुख्यमंत्री थे तथा इनके जन्मदिन पर ही 1 जुलाई को चिकित्सक दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है पुरुषोत्तम दास टंडन। इन्हें ये पुरस्कार 1961 में मिला था और पुरुषोत्तम दास टंडन को राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन भी कहा जाता था। ये हिंदी को आधिकारिक भाषा का दर्जा दिलाने के अभियान में शामिल थे। नेक्स्ट है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को यह पुरस्कार 1962 में मिला था और ये भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे तथा इन्होंने भारतीय स्वतंत्रता के बाद असहयोग आंदोलन में महात्मा गांधी के साथ जुड़े हुए थे, इसीलिए इन्हें बिहार का गांधी भी कहा जाता था। नेक्स्ट है डॉक्टर जाकिर हुसैन। डॉक्टर जाकिर हुसैन को ये पुरस्कार 1963 में मिला था और ये स्वतंत्र भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे तथा इन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कुलपति के अलावा भारतीय प्रेस आयोग, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग आदि से भी जुड़े हुए थे। नेक्स्ट है पांडुरंग वामन काने। इन्हें ये पुरस्कार 1963 में दिया गया था और इन्होंने छुआछूत का विरोध, अंतर्जातीय और विधवा विवाह को समर्थन में अपना विशेष योगदान दिया था। सबसे बड़ा योगदान उनका विपुल साहित्य है, जिसकी रचना में उन्होंने अपना महत्वपूर्ण योगदान लगाया था। नेक्स्ट है लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री को ये पुरस्कार 1966 में दिया गया था और लाल बहादुर शास्त्री ने ही जय जवान जय किसान का नारा दिया था और इन्होंने भारत के दूसरे प्रधानमंत्री के रूप में भी कार्य किया था तथा ये भारत पाकिस्तान के युद्ध के दौरान देश का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट है इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी को ये पुरस्कार 1971 में मिला था। इन्हें आयरन लेडी ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है और ये भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी। नेक्स्ट है वीवी गिरी। वीवी गिरी को ये पुरस्कार 1975 में मिला था और ये All India Trade Union Congress के पहले अध्यक्ष के रूप में चुने गए थे तथा ये भारत के चौथे राष्ट्रपति भी थे। नेक्स्ट है के कामराज। के कामराज को ये पुरस्कार 1976 में मिला था और ये तीन कार्यकाल के लिए तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री थे तथा इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया था। नेक्स्ट है मदर टेरेसा। मदर टेरेसा को ये पुरस्कार 1980 में मिला था और ये मिशनरीज ऑफ चैरिटी की संस्थापक थी। इनकी चैरिटी कुष्ठ रोग से पीड़ित तथा एड्स से पीड़ित आदि व्यक्तियों की हेल्प करती है। इनके इन्हीं मानवतावादी कार्यों के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है आचार्य विनोबा भावे। इन्हें ये पुरस्कार 1983 में मिला था और ये समाज सुधारक तथा महात्मा गांधी के करीबी सहयोगी के रूप में भी जाने जाते थे तथा ये भूदान आंदोलन और भूमि उपसंहार आंदोलन से जुड़े हुए थे। नेक्स्ट है अब्दुल गफ्फार खान। अब्दुल गफ्फार खान को ये पुरस्कार 1987 में मिला था। इन्हें सरहद के गांधी के रूप में भी जाना जाता था। 1920 में खिलाफत आंदोलन में ये शामिल हुए और खुदाई खिदमतगार की स्थापना की। नेक्स्ट है एम जी रामचंद्रन। एम जी रामचंद्रन को यह पुरस्कार 1988 में मिला था और ये तमिल फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता थे तथा इन्होंने तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के रूप में तीन कार्यकाल तक कार्य किया था। नेक्स्ट है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को यह पुरस्कार 1990 में मिला था और ये बाबा साहब अंबेडकर के नाम से भी प्रसिद्ध है तथा इन्होंने दलित बोध आंदोलन को प्रेरित किया और अछूतों से सामाजिक भेदभाव के विरुद्ध अभियान चलाया था तथा इन्हें भारतीय संविधान के जनक के रूप में भी जाने जाते हैं। नेक्स्ट है नेल्सन मंडेला। नेल्सन मंडेला को यह पुरस्कार 1990 में मिला था और ये दक्षिण अफ्रीका के प्रथम और श्वेत राष्ट्रपति थे। 2009 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने रंग भेद विरोधी संघर्ष में उनके महत्वपूर्ण योगदान के सम्मान में उनके जन्मदिन यानी 18 जुलाई को मंडेला दिवस घोषित किया। नेक्स्ट है राजीव गांधी। राजीव गांधी को यह पुरस्कार 1991 में मिला था और ये भारत के छठे प्रधानमंत्री थे तथा राजीव गांधी ने ही मतदाता की उम्र 21 वर्ष से कम करके 18 वर्ष करवाई और चुनाव में वोट देने का अधिकार दिलवाया। आई होप कि आज का वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा, तो इसे लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे और किन-किन व्यक्तियों को ये सम्मान मिला था। तब तक के लिए keep watching and don't forget to like, share and subscribe.